हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। मैं संदीप शर्मा आपके सामने हाजिर हूं एक खुशखबरी लेकर। तो ब्रेकिंग न्यूज़ यहां पर यह है कि आपके सामने वैकेंसीज दोबारा से फिर आ चुकी हैं आरआरबी एनटीपीसी की। गाइज ये जो साल है 2019 आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो वैकेंसीज की यहाँ पर लाइन लग चुकी है। चलिए आइए देखते हैं क्या है ब्रेकिंग न्यूज़। तो गाइज आरआरबी एनटीपीसी की वैकेंसीज आ चुकी हैं, पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर वैकेंसीज हैं टोटल। अब ये जो प्लस की हुई हैं नौ हज़ार दो सौ चौवन वैकेंसीज, ये अभी अपडेट हुई हैं। पहले फेज में जो अभी निकली थी इसमें पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर वैकेंसीज निकली हुई थी, लेकिन ये नौ हज़ार दो सौ चौवन वैकेंसीज और ऐड कर दी गई हैं। तो गाइस टोटल वैकेंसीज हो गई हैं चवालीस हज़ार पाँच सौ इकतीस वैकेंसीज। गाइस चवालीस हज़ार पाँच सौ इकतीस वैकेंसीज बहुत ज़्यादा होती हैं। तो गाइज अगर आपने सोच लिया है कि 2019 में आपको जॉब लेकर रहनी है तो ये वैकेंसी आप लोगों के लिए बिल्कुल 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 है। तो इसके रजिस्ट्रेशन डेट, इंपॉर्टेंट डेट्स पे बात कर लेते हैं। तो इसके रजिस्ट्रेशन जो शुरू हो रहे हैं वो 1 मार्च से शुरू हो रहे हैं और इस फॉर्म को आप भर सकते हैं, 1 मार्च से शुरुआत हो चुकी है, राइट। तो एग्जाम डेट की बात करते हैं तो एग्जाम डेट जो सीबीटी 1 का है वो जून से सितंबर के बीच में यहाँ पर चलने वाला है। तो गाइज बात करते हैं इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो एग्जाम पैटर्न जो सीबीटी 1 का है उसमें 90 मिनट्स का समय आपको मिलेगा, जिसमें से जनरल अवेयरनेस के 40 क्वेश्चंस हैं और मैथमेटिक्स के 30 क्वेश्चंस हैं और रीजनिंग के यहाँ पर 30 क्वेश्चंस हैं। तो टोटल 100 क्वेश्चंस आपके यहाँ पर सीबीटी 1 में आने वाले हैं। वैसे तो ये एग्जाम सीबीटी 1 और सीबीटी 2 दो चरणों में होने वाला है, तो यहाँ पर मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ स्पेशली फॉर सीबीटी 1। चलिए हम बात करते हैं पर्टिकुलर हर सब्जेक्ट के अलग अलग सिलेबस के बारे में। यहां पर आप देख रहे हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात, 1/3 की नेगेटिव मार्किंग है। गाइज 1/3 की नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा होती है। इसमें आपको जो तुक्का जो आप लगाते हैं उसको अवॉइड करना पड़ता है 1/3 की नेगेटिव मार्किंग में, राइट। तो अब सिलेबस जो हम बात करने वाले हैं वो मैथमेटिक्स, रीजनिंग और जीए के सिलेबस के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मैथमेटिक्स के सिलेबस में। यस, तो गाइस मैथमेटिक्स का सिलेबस आपके सामने लिखा हुआ है। इसमें लिखा है number system, decimals, fractions, LCM, HCF, ratio and proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple interest and compound interest, profit and loss, elementary algebra, geometry and trigonometry, elementary statistics. तो गाइस खास तौर से ध्यान दीजिएगा वर्ड एलिमेंट्री पर। तो जो अलजेब्रा, ज्योमेट्री एंड ट्रिग्नोमेट्री है यहाँ पर एलिमेंट्री पूछा जाएगा, यानी कि 10th level तक का पूछा जाएगा। वैसे तो पूरा ही सिलेबस 10th level तक का पूछा जाएगा, लेकिन खास तौर से बताया गया है कि अलजेब्रा, ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री बहुत ही अच्छे, मतलब एक एलिमेंट्री लेवल का आपके पास पूछा जाएगा, राइट। चलिए हम बढ़ते हैं फिर आगे अपने नेक्स्ट सब्जेक्ट की ओर। तो यहाँ पर हमारा नेक्स्ट सब्जेक्ट है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की अगर बात करें तो उसमें एनालॉजीज हैं, completion of number and alphabetical series है और coding decoding, mathematical operation, similarities and differences, relationships, analytical reasoning, syllogism है और जम्बलिंग है, वेन डायग्राम्स है, पजल है, डेटा सफिशिएंसी है, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन है और statement and courses of action है, डिसीजन मेकिंग है, मैप्स है और डेटा इंटरप्रिटेशन है। यहाँ पर ये आपके सामने था रीजनिंग का सिलेबस। चलिए अब जीएस के सिलेबस की तरफ हम मूव करते हैं। चलिए गाइस बात करते हैं जनरल अवेयरनेस के बारे में। तो गाइस यहां पर खास तौर से ध्यान रखा जाएगा current events of national and international importance. और मैं यहां पर यह भी कहना चाहता हूं क्योंकि RRB NTPC का पेपर है तो रेलवे से रिलेटेड जितने भी इवेंट्स हो चुके हैं करंट में तो उनको जरूर आप डिटेल देख लीजिएगा। जैसे कि अभी वंदे भारत जो ट्रेन चलाई गई है उसके बारे में डिटेल जरूर देख लीजिएगा क्योंकि ये करंट इवेंट है, इसमें से भी खास तौर से चीजें आ सकती हैं। आगे है game and sports, arts and culture of India, Indian literature. तो ये सारे पूरा का पूरा सिलेबस आपका सामने जो है जनरल अवेयरनेस का है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और डिटेल में इसको देख भी सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा कि करंट अफेयर्स पर अच्छा खासा यहां पर ध्यान दिया जाएगा और जो लाइफ साइंस है वो टेंथ क्लास तक की है और सीबीएसई बोर्ड से जो टेंथ क्लास होती है, राइट। चलिए आगे चलते हैं फिर। गाइज अब ये जो वैकेंसी निकल चुकी है इसमें ADDA247 और उसके टीचर्स आपकी कैसे हेल्प कर सकते हैं उसके बारे में मैं आपको यहां पर बता देता हूं। ये जो एक बैच हमारा clear RRB NTPC exam CBT phase one, ये बैच यहां पर हमारा शुरू होने वाला है। इसकी जो फीस है टू ट्रिपल नाइन है, लेकिन गाइज अगर आप इसको अवेल कर लेते हैं स्टार्टिंग डेट से पहले और लाइव टेन कोड का यूज करके तो यहाँ पर टेन परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो गाइज इस बैच की जो स्टार्टिंग डेट है वो 12 मार्च है। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग जल्दी से जल्दी इसमें एनरोल कर लें ताकि आप लोगों को लाइव टेन कोड यूज करके 10 परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाए। चलिए बात करते हैं इस बैच के डिस्क्रिप्शन के बारे में। गाइज इसमें 70 घंटे की क्लासेस, 70 प्लस घंटे की क्लासेस आपको मिल रही हैं, जिसमें से 20 घंटे मैथ्स, बीस घंटे रीजनिंग और 20 घंटे जनरल अवेयरनेस को दिए गए हैं। और स्पेशल बात मैं आपको यहां पर बता देता हूं, 10 घंटे को का स्पेशली यहां पर करंट अफेयर्स को दिया गया है। मैं बार-बार यही बात आपको बता रहा था, करंट अफेयर्स पर यहां पर अच्छा खासा ध्यान दिया जाएगा। इस बैच में आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी और 5 दिन ये क्लास होगी मंडे टू फ्राइडे, और इसकी जो टाइमिंग रहेगी वो 10 से 12 रहेगी। तो गाइज ये बात ध्यान रखिएगा, 2019 सरकारी नौकरी का साल है। इस 2019 में अपनी एक सीट जरूर कंफर्म कर लें और जल्दी से जल्दी कोशिश करें एनरोल करने की। थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद।